संकट कटे मिटे सब पीड़ा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। जो हनुमान जी की साधना करते हैं, उनके सारे संकट दूर हो जाते हैं। आज की वीडियो में जानेंगे हनुमान जयंती कब है और कब मनाया जाता है, हनुमान जी की पूजा विधि क्या है और हनुमान जी को खुश करने का तरीका क्या है। हर साल चैत पक्ष की पूर्णिमा तिथि के दिन प्रभु श्री राम का भक्त हनुमान जी का जन्म हुआ था। हनुमान जी के भक्तों को ये दिन बेसब्री से इंतजार रहता है। हनुमान जी इस कलयुग में जागरूक देव है। हनुमान जी के भक्त इस दिन को बड़े धूमधाम से मनाते हैं। हनुमान जी के आशीर्वाद से व्यक्ति की सभी इच्छा पूरा होती है। पौराणिक कथा के अनुसार चैत माह के पूर्णिमा तिथि को प्रभु श्री राम की सेवा के उद्देश्य से शंकर के ग्यारहवें रुद्र ने माता अंजना के घर हनुमान जी का जन्म हुआ था, इसलिए हनुमान जयंती मनाया जाता है। अगर आपको शनि को शांत करना है तो हनुमान जी को खुश करना चाहिए। हनुमान जी ने शनि देव का अहंकार कम किया था। तब शनि देव ने हनुमान जी को वचन दिया, उनके भक्ति करने वाले को किसी तरह का पीड़ा नहीं पहुंचाएंगे। इस दिन हनुमान जी की मूर्ति पर तेल का टीका और सिंदूर चढ़ाए। बहुत लोग हनुमान जयंती के दिन जो व्यक्ति हनुमान जी की पूजा पाठ करते हैं और दर्शन करते हैं, उनके सारे रोग दूर कर देते हैं। हनुमान जयंती के दिन सुबह में उठकर स्नान आदि करके लाल वस्त्र धारण करें, पूरब दिशा की ओर मुख करके बैठे, राम लक्ष्मण और जानकी माता की मूर्ति रखे, किसी चौकी पर आसन बनाए, चंदन सिंदूर आदि चढ़ाए। हनुमान जी को लाल फूल, अक्षत, मधु, दूध चढ़ाकर पूजा करें और धूप दीप जलाएं। हनुमान जी को चने गुड़ लड्डू का भोग लगाएं। फिर आप हनुमान चालीसा या सुंदर कांड का पाठ करें। उसके बाद हनुमान जी को आरती करें। श्रद्धा भक्ति के साथ हनुमान जी की उपासना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।